वेलकम स्टूडेंट्स, जैसा कि आप जानते ही हैं कि हमारा डिस्कशन चल रहा था ANIMAL KINGDOM के फाइला को रिवीजन करने का काम हम कर रहे थे। तो आज जो हम फाइलम लेने जा रहे हैं जिसका हम डिस्कशन करेंगे, रिवाइज करेंगे, तो वो है that is the phylum Annelida. Phylum Annelida and onwards हम डिस्कशन करने जा रहे हैं। The first thing about the annelids is that they have a segmented body. Annelids का सबसे पहला जो चीज़ है जो आपको याद रखना है that is they have segmented body. जैसे आप इस एनिमल को देखते हैं, इनकी बॉडी में ये सेगमेंट्स हैं। The term Annelida has been derived from the root word annulus. Annulus लफ्ज़ से एनालिडा निकला है, जिसका मतलब है रिंग लाइक स्ट्रक्चर्स। तो इनकी बॉडी में सेगमेंट्स होते हैं, रिंग लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं। They show true metamerism, true metamerism इनमें पाया जाता है। जैसा कि आप देखते हैं कि इनकी बॉडी बाहर से भी आपको सेगमेंटेड लगेगी और अंदर से भी इन एक्चुअलिटी सेगमेंटेड है। इसका बेहतरीन एग्जाम्पल आपको समझने के लिए, क्योंकि आप सभी लोगों ने देखा होगा, that is earthworm, Pheretima posthuma, Indian earthworm का जोलॉजिकल नेम है, ये इसकी बेहतरीन एग्जाम्पल है। तो इन्हीं चीज़ों को लेकर फाइलम एनालिडा में जो एनिमल्स हैं इनको लेकर हम बात करने जा रहे हैं। देखिए यहाँ पे आप देखेंगे एक्वेटिक, दे आर एक्वेटिक, ये जो है ये एक्वेटिक हैं। और एक्वेटिक में अगर आप देखेंगे marine as well as fresh water, marine भी हो सकते हैं, फ्रेश वाटर भी हो सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है marine as well as fresh water. Terrestrial भी हो सकते हैं, फ्री लिविंग है, समटाइम्स पैरासिटिक, कभी कभार पैरासिटिक भी हो सकते हैं, यूजुअली फ्री लिविंग है। They exhibit organ system level of organisation, इनकी बॉडी में ऑर्गन्स बने, ऑर्गन सिस्टम बल्कि बने, organ system level of organisation है इनका। तो इसके बाद है दे शो मेटामेरिक सेगमेंटेशन, इनमें मेटामेरिक सेगमेंटेशन है, लेकिन यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि मेटामेरिक सेगमेंटेशन जो इनमें है, they show true metamerism और eumetamerism, that's body is internally as well as externally divide. यहाँ बॉडी बाहर से भी दिखती है डिवाइडेड और इंटरनली भी है divided. And they show bilateral symmetry, symmetry जो है इनमें बायलेटरल है, इस तरीके की सिमेट्री आप मीडियन सेगिटल एक्सिस के थ्रू इसको दो हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं, या ये नैरीज का डायग्राम है, इसको भी आप दो हिस्सों में मीडियन सेगिटल एक्सिस के थ्रू डिवाइड कर सकते हैं। तो सिमेट्री इनकी जो हुई दैट्स बायलेटरल सिमेट्री। ट्रिप्लोब्लास्टिक है, तीनों जर्म लेयर्स हैं, एक्टोडर्म, एंडोडर्म, मीजोडर्म इनकी बॉडी में है।
और इसके बाद coelomate animals, they possess a true body cavity, that's they are coelomate animals. Their body surface is distinctly marked out into segments और मेटामियर्स। इन्हीं सेगमेंट्स को जो यहाँ पे सेगमेंट्स हैं बॉडी में, इनको मेटामियर्स भी आप कह सकते हैं। You can also call them as metameres. So इनमें एक ट्रू सेगमेंटेशन है। यही जो मैंने ओपनिंग में कहा था कि लेटिन टर्म एन्युलस से निकला है Annelida, which means little ring. Basically these segments appear as small rings. ये जो सेगमेंट्स हैं छोटे छोटे रिंग्स की फॉर्म में अपीयर हो जाते हैं, that's why we call them as the annulus. तो इसी लिहाज से इनको एनालिडा नाम दिया गया है। They possess longitudinal and circular muscles. इस तरीके से इनमें मसल्स होते हैं। यहाँ इस तरीके से आप ऐसे देख सकते हैं कि इनमें जो मसल्स होती हैं वो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, इस तरीके से एक तरीके की मसल्स अरेंज की हुई होती है, उनको कहा जाता है सर्कुलर मसल्स। और दूसरे पैटर्न की मसल्स ऐसे लॉन्गिट्यूडनली रन हो जाती हैं, उनको कहा जाता है लॉन्गिट्यूडनल मसल्स। तो इनमें दोनों circular as well as longitudinal muscles होती हैं। ये इनका जो काम है, they help in locomotion. इनका जो काम है ये लोकोमोशन में अपना जो है वो कंट्रीब्यूशन देती हैं। They help in locomotion. ये जो मसल्स हैं सर्कुलर लॉन्गिट्यूडनल, ये लोकोमोशन में अपना काम करती हैं। Aquatic annelids like Nereis uh, possess appendage called parapodia which help in swimming. कहा जा रहा है यहाँ पे कि कुछ एक्वेटिक एनालिड्स हैं जैसे कि नैरीज हैं, इनमें जो है इनमें कुछ स्ट्रक्चर्स होते हैं जिनको आप पैरापोडिया कहते हैं। They help in swimming, ये स्विमिंग में मदद देते हैं। Although they also have a secondary role in respiration, इनका सेकेंडरी रोल रेस्पिरेशन में भी बनता है, बट ओवर here जो मेन चीज़ यहाँ पे निकल के आ रही है तो as per the N C R T text यहाँ पे हमने मेंशन किया है कि इनमें नैरीज में इसका प्राइमरी रोल होता है। In aquatic annelids like Nereis इनमें प्राइमरी रोल होता है पैरापोडिया का इन स्विमिंग। तो इसके बाद है close circulatory system is present. You have to understand over here that these are the first invertebrates which have close circulatory system. Close circulatory system आप समझते हैं कि क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम में एक हार्ट होता है और ब्लड वेसल्स, आर्टरीज, वेन्स होते हैं जिनके थ्रू ब्लड पंप हो जाता है। So we say that they have a closed circulatory system. Try to understand this thing. तो इसके बाद एक्सक्रीटरी सिस्टम पे आते हैं। इनमें एक्सक्रीटरी सिस्टम जो होता है that's made up of nephridia. Nephridia होते हैं इनमें एक्सक्रीटरी सिस्टम के यूनिट्स। और ये जो एक्सक्रीटरी सिस्टम होता है नेफ्रीडिया का बना हुआ, नेफ्रीडिया का रोल होता है in excretion as well as osmoregulation. Excretion आप समझते हैं कि बॉडी में टॉक्सिक वेस्टेज को बाहर निकालना, दैट्स एक्सक्रीशन, एक्सक्रीटल वेस्ट्स को बाहर निकालना। But osmoregulation it's maintenance of the fluid balance inside the body. So nephridia का दोनों में रोल है in excretion as well as the osmoregulation. Neural system consists of, जो न्यूरल सिस्टम इनका होता है नर्वस सिस्टम, पियर्ड गैंग्लिया, इनमें गैंग्लिया होते हैं पियर्ड, कनेक्टेड बाय, जो कनेक्ट किए हुए होते हैं बाय लैटरल नर्व्स, जो कनेक्ट किए हुए होते हैं बाय लैटरल नर्व्स। तो इनमें पियर्ड गैंग्लिया होते हैं कनेक्टेड बाय लेटरल नर्व्स, तो डबल वेंट्रल नर्व कॉर्ड, इनका डबल वेंट्रल इस तरीके से डबल वेंट्रल नर्व कॉर्ड होता है, यहाँ पे कुछ इस तरीके से गैंग्लिया होते हैं, तो इस तरीके से इनका नर्वस सिस्टम होता है।
Nereis, an aquatic worm is dioecious, usually dioecious होते हैं जैसे नैरीज हुए, बट अर्थवर्म्स जो हैं, earthworms are monoecious, that they are hermaphrodites. और रिप्रोडक्शन जो होती है दैट इज सेक्सुअल डेवलपमेंट होती है usually direct, in some case it's also indirect development. जब इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होती है that's by larva which you call as the trochophore larva. Trochophore larva होता है इनमें, ट्रोकोफोर लार्वा। जैसे अर्थवर्म में डेवलपमेंट है that's direct development, there is no larval form, but in case of Nereis there is indirect development, in many other forms there is indirect development. इसके एग्जांपल्स लीजिए आप, नैरीज है, पैराटीमा है, it's Indian earthworm, Hirudinaria blood sucking leech, जो लीचेस होती हैं वो भी इसी फाइलम में आती हैं। इसके बाद आप मूव करेंगे towards another phylum which we call as the phylum Arthropoda. अगर आप इस फाइलम पे आएंगे, फाइलम आर्थ्रोपोडा जो है, we will discuss this phylum Arthropoda. तो जो आर्थ्रोपोडा जो बेसिकली टर्म है, the term Arthropoda, it has been derived from Greek word which means arthro. Arthro means jointed and poda means foot. जैसे यहाँ पे एक एनिमल बना हुआ है, इनके जो ये अपेंडेज होते हैं दे आर जॉइंटेड। इनके अपेंडेज जो यहाँ पे आप देखते हैं these are jointed appendage are over here, that's why we call them as Arthropoda. इसमें एक बेहतरीन एग्जांपल आपको इंसेक्ट्स की आएगी। इंसेक्ट्स एक बड़ा एक क्लास बनाती है आर्थ्रोपोडा की। तो आ, ये हैं Arthropoda, the animals which have jointed appendage. जैसे यहाँ पे इनमें इस तरीके से जॉइंटेड अपेंडेज होते हैं। तो इसमें एक अहम बात ये निकल के सामने आ रही है कि आर्थ्रोपोड जो हैं they form the largest kingdom of the ANIMAL KINGDOM. ये सबसे बड़ा किंगडम है, it is sorry it is the largest phylum of ANIMAL KINGDOM. ANIMAL KINGDOM का सबसे बड़ा फाइलम है फाइलम आर्थ्रोपोडा। तो ये आपको नीट में याद रखना है। और इसी फाइलम में एक जो आता है हमारा एक क्लास आता है जिसको आप कहते हैं क्लास इंसेक्टा। वो क्लास इंसेक्टा ANIMAL KINGDOM का सबसे बड़ा क्लास है, तो इस फाइलम का भी सबसे बड़ा क्लास है। तो यहाँ पे अगर आप थोड़ा बहुत भी ध्यान देंगे तो आपको यहाँ पे समझ में आएगा कि ये जो एनिमल्स हैं, two thirds of all named species on earth are arthropods. जो टू थर्ड सारी स्पीशीज़ इस ज़मीन पे हैं लिविंग ऑर्गन्स, उनमें से टू थर्ड हैं arthropods. They have organ system level of organ, इनकी organ system level of organisation होती है, बायलेटरल सिमेट्री होती है, ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं। ये चीज़ें मैंने ऑलरेडी डिस्कस की हैं बहुत बार इससे पहले जो लेक्चर्स हैं, introductory lectures about the ANIMAL KINGDOM, उसमें टर्मिनोलॉजी में, बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन में ये चीज़ें सारी डिस्कस हुई हैं। तो इनमें organ system level of organisation होता है, बायलेटरल सिमेट्री होती है, ये ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं और ये सेगमेंटेड वर्म्स होते हैं। लेकिन यहाँ पे segmented, sorry segmented animals, not worm, segmented animals होते हैं। लेकिन आपको यहाँ पे देखना है कि यहाँ पे जो सेगमेंटेशन है it is pseudo segmentation. The body appears to be segmented. जैसे इस इंसेक्ट की बात की जाए, बॉडी बाहर से लग रही है हमें it is segmented, but internally it's not segmented. So it is false metamerism और it is pseudo metamerism.
लेकिन सिलोमेट्स हैं, ट्रू सिलोमेट्स हैं ये। Their body is covered by chitinous exoskeleton. इसकी बॉडी जो होती है आर्थ्रोपोड की, इसमें काइटिनस एक्सोस्केलेटन बाहर से होता है, ये इनको एक, अ, रिजिड, अ, स्ट्रक्चर देता है बाहर से। This the reason for their success. ये वजह है कि ये सक्सेसफुल एनिमल्स हैं। ये आप देखते हैं ज़मीन पे भी देखते हैं, आप एरियल एनवायरनमेंट्स में, हवा में देखते हैं, कुछ पानी में भी हैं इनके। तो ये एक अहम डेवलपमेंट है इनमें। They have a chitinous exoskeleton. Chitin is a polysaccharide और इसकी वजह से इनका एक्सोस्केलेटन जो है, इसकी वजह से इनकी एडेप्टेबिलिटी बढ़ गई है डाइवर्स इन डिफरेंट एनवायरनमेंट्स। तो इसके बाद, अ, बात यहाँ पे करते हैं कि इनकी बॉडी जो है, इनकी बॉडी में तीन हिस्से होते हैं यूजुअली। यहाँ पे आप, अ, थोड़ा फोकस करें कि इनकी बॉडी में कौन-कौन से हिस्से होते हैं और क्या है, अ, उसका क्या सिस्टम है। इनकी बॉडी में यूजुअली तीन हिस्से होते हैं। दिस इज़ हेड, ये हेड होता है। इसके बाद आता है पोर्शन जिसको आप कहते हैं थोरैक्स, ये थोरैक्स कहलाता है। और इसके बाद ये वाला पोर्शन आता है जिसको आप एब्डोमेन कहते हैं। So body is divided in three parts, head, thorax and abdomen. लेकिन कभी कभार क्या होता है कि हेड और थोरैक्स फ्यूज होकर बनाता है एक स्ट्रक्चर जिसको आप कहते हैं सेफेलोथोरैक्स। उस सिचुएशन में आप एब्डोमेन को ओपिस्थोसोमा भी कहते हैं और सेफेलोथोरैक्स को प्रोसोमा भी कहते हैं। So body has three divisions, that is head, thorax and abdomen. But sometimes the head is, uh, head and thorax is fused to form cephalothorax, also known as prosoma. In that very condition the abdomen is also known as opisthosoma. तो इसके बाद यही इनकी जॉइंटेड अपेंडेज के बारे में बात की जा रही जो हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है। रेस्पिरेशन इनमें होती है थ्रू गिल्स, रेस्पिरेशन होती है through book lungs, book gills. ये इनमें रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स हैं जैसे गिल्स हुए, बुक गिल्स हुए, बुक लंग्स हुए और ट्रैकियल सिस्टम। ये ट्रैकियल सिस्टम ऑफ रेस्पिरेशन होता है इंसेक्ट्स में। अब यहाँ पे आपको देखना है कि बेसिकली होता क्या है, what basically happens in, uh, these very organisms is like that कि यहाँ पे आपको इस तरीके से समझना है कि इनमें कुछ इस तरीके के कुछ लंग्स होते हैं कई एक, अ, आर्थ्रोपोड्स में, जैसे कि ये हुआ, अ, जिसको आप कहते हैं स्कॉर्पियन, इसमें बुक लंग्स है, स्कॉर्पियन में बुक लंग्स है। अब इनको बुक लंग्स क्यों कहा जाता है? जैसे एक बुक में लीव्स होते हैं उसी तरीके से इनके जो, अ, ये लंग्स होते हैं उनमें कुछ स्ट्रक्चर्स इसी तरीके के हमको देखने को लगते हैं, जैसे कि एक बुक में लीव्स अरेंज किए हुए होते हैं वैसे उनकी लंग्स में कुछ ऐसे स्ट्रक्चर्स होते हैं तो उनको बुक लंग्स कहा जाता है। इसी तरीके से बुक गिल्स होती हैं। अ, इसी तरीके से एक और सिस्टम होता है रेस्पिरेशन के लिए जिसको आप ट्रैकियल सिस्टम ऑफ रेस्पिरेशन कहते हैं, फॉर ये इंसेक्ट्स में होता है। इनमें ये सिल्वरी वाइट ट्यूब्स होते हैं जो बॉडी में रन करते हैं और ये ओपन हो जाते हैं to the outside by opening which you call as spiracles. This, this system of salivary white tubes forms what we call as the, uh, Malpighian tubules. तो मालपीजियन ट्यूब्यूल्स के थ्रू भी एक्सक्रीशन हो रही है, लेकिन ये जो एक्सक्रीशन मालपीजियन ट्यूब्यूल्स के थ्रू होती है ये एक पर्टिकुलर कैटेगरी ऑफ आर्थ्रोपोड्स में होती है जिनको आप एनल सॉरी जिनको आप इंसेक्ट्स कहते हैं। मोस्टली डायोशियस, ये अलग होते हैं मेल और फीमेल। फर्टिलाइजेशन फीमेल बॉडी के अंदर होती है तो fertilization is internal. Mostly oviparous egg laying animals हैं तो ऑब्वियसली ओविपैरस कहलाएँगे।
डेवलपमेंट में भी डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, डेवलपमेंट डायरेक्ट भी हो सकते हैं, इनडायरेक्ट भी हो सकती है। अगर लार्वल फॉर्म इन्वॉल्व है तो इनडायरेक्ट डेवलपमेंट है, अगर कोई लार्वल फॉर्म नहीं है तो डायरेक्ट डेवलपमेंट है। लेकिन मैं आपको यहाँ पे बता दूँ कि अगर इनडायरेक्ट डेवलपमेंट है, the larval forms are many like Neopalaenus, Metaneopalanus, Phyllosoma, Chrysalis, Ellima larva, बहुत सारे हैं। आपको ऐसे याद रखने की ज़रूरत नहीं है इन चीज़ की। रिगुलर लार्वा है, जैसे मॉस्किटोज़ में रिगुलर लार्वा है, इसी तरीके से ग्रब्स है, बहुत सारे हैं, बहुत सारे इनमें लार्वा। इसके बाद बात करेंगे इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट इंसेक्ट्स, कुछ अहम इंसेक्ट्स इनमें जो आते हैं, जैसे कि बॉम्बाइक्स मोरे हुआ, यहाँ पे आपका बॉम्बाइक्स मोरे हुआ, तो Bombyx mori is basically the silk worm. Laccifer Apis honey bee, Laccifer lacca lac insect, lac culture में आपको देखने को मिलेगा ये। तो वहीं पे आपको वेक्टर्स हैं जैसे एनोफिलस है, एडीस है, क्यूलेक्स है, ये सारे मॉस्किटोज हैं। लोकास्ट एक अनदर पेस्ट है ये आर्थ्रोपोड्स में। लिविंग फॉसिल किंग क्रैब भी आपको कभी कभार पूछा जाता है नीट में। So what is living fossil? Living fossil वो ऑर्गेनिज्म हुआ जिसको या तो एवोल्यूशन में कोई चेंज नहीं आई, अब अगर आई भी है तो बहुत कम आई है। So this is about the phylum Arthropoda. इसके बाद फाइलम मोलस्का पे आते हैं। ये रहा आपका फाइलम मोलस्का। तो फाइलम मोलस्का के बारे में आपको क्या सबसे पहले अंडरस्टैंड करना है। फाइलम मोलस्का के बारे में एक चीज़ आपको याद रखना है, they are soft body animals and their body is covered in a shell. यहाँ पे है इनकी बॉडी में एक शेल होती है, ये ये एप्पल स्नेल है, एक टिपिकल एग्जांपल है मोलस्क की। तो इनकी बॉडी के बाहर एक कैल्शियम शेल होता है, तो ये सॉफ्ट बॉडी एनिमल्स है, because the term Mollusca means soft body animals. Study of Mollusca is known as malacology. Malacology, malacology, malacology is the study of Mollusca. और मोलस्कन शेल्स की जो स्टडी है, अगर आप अब मोलस्कन शेल्स की स्टडी करेंगे तो उसको आप कहेंगे कंकोलॉजी। जो शेल इनका होता है conchology, the study of molluscan shells. Terrestrial है, एक्वेटिक भी है, मैरीन भी है, फ्रेश वाटर भी है, organ system level of organisation, bilateral symmetry आप समझते हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक है और सिलोमेट, ट्रू सिलोमेट एनिमल्स है। Body covered by calcareous shell जो अभी हमने कहा। एंड बॉडी के डिविजन्स होते हैं, अगर आप इस तरीके से थोड़ा बहुत यहाँ पे ध्यान देंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे body is covered by calcareous shell, मैंने ऑलरेडी कहा। इन्हीं शेल्स की स्टडी को हम कंकोलॉजी कहते हैं। और इसके बाद बॉडी के डिविजन्स है head, muscular foot, visceral hump. इस तरीके से इनकी बॉडी होती है, हेड, फिर विसरल हम्प और ये muscular foot. Muscular foot locomotion में काम आता है। दिस इज हेड, ये हेड है, this is hump, visceral hump है और ये फुट है, मस्कुलर फुट। ये लोकोमोशन में काम आता है इनके। इसके बाद space between hump and mantle is called as mantle cavity. जो हम्प और मेंटल, ये हम्प है, इसके बाहर होता है मेंटल, इनके दरमियान जो कैविटी होती है that's known as mantle cavity. वही है, some the space between hump and mantle is called as mantle. इसमें फेदर लाइक गिल्स होते हैं, यहाँ पे इस स्पेस में इस तरीके की कुछ स्ट्रक्चर्स होते हैं जिनको आप कहते हैं gills. So they have respiratory and excretory function. In gills की रेस्पिरेटरी और एक्सक्रीटरी फंक्शन होती है। इसके बाद यहाँ पे थोड़ा आगे जाएंगे हम। The anterior head region है सेंसरी टेंटिकल्स। हेड रीजन में सेंसरी टेंटिकल्स होते हैं। Mouth contains file like rasping organ known as radula. इनके माउथ में इस तरीके की कुछ स्ट्रक्चर होती है, रेस्पिंग ऑर्गन, जिसको आप रेडुला कहते हैं। ये रेडुला होता है, it's a rasping organ. तो ये आप याद रखें, यहाँ पे डायग्राम जो है ये ऑक्टोपस का है, ये है एप्पल स्नेल का डायग्राम। तो डायोशियस है यूजुअली, आप जानते हैं dioecious means which are unisexual, unisexual होते हैं यूजुअली। तो ओविपेरस है, एगलेइंग है with indirect development, development indirect होती है यूजुअली। इनमें भी ट्रोकोफोर लार्वा पाया जाता है और ये एक इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप बनाता है between the Annelida and Mollusca, वो बहरहाल एक अलग डिस्कशन है। एग्जाम्पल्स, एप्पल स्नेल की एग्जाम्पल है इसमें Pila globosa, Pinctada vulgaris, pearl oyster, Sepia इसका कॉमन नेम है कटल फिश, लोलिको इसका common name squid, octopus, devil fish, Aplysia, sea hare, Dentalium इसको टस्क शेल कहा जाता है, कीटोप्लूरा काइटान। इस तरीके से होता है डेंटेलियम, ठीक है। तो इसके बाद आइए एक और फाइलम है हमारे पास which we call as the phylum Echinodermata. तो Echinodermata means spiny skinned animals. इनकी बॉडी में कुछ स्पाइन लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं, that's why they are known as the Echinodermata, they are commonly known as spiny skinned animals. So the animals have an endoskeleton of calcareous ossicles. यहाँ पे इस तरीके से देखिए, इनमें एंडोस्केलेटन होता है कैल्सेरियस ओसिकल्स का और उसी से वो स्पाइन्स निकलते हैं ऐसे। That's why they are known as Echinodermata, because echino means spiny, derma means skin, spiny skinned animals है ये। मैरीन है सारे with organ system level of organisation, ये सारे के सारे मैरीन है, इनमें organ system level of organisation होता है। तो यहाँ पे ये चीज़ आप देखें, रेडियल सिमेट्री होती है इनमें, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। एडल्ट्स में रेडियल सिमेट्री होती है जिसको आप रेडियल पेंटामेरस सिमेट्री कहते हैं, लेकिन इनके लार्वा में होती है bilateral symmetry. This is asked in your NEET examination. इनमें रेडियल सिमेट्री होती है एडल्ट्स में, लार्वा में होती है बायलेटरल सिमेट्री। ट्रिप्लोब्लास्ट हैं, सिलोमेट एनिमल्स हैं। ये फिर एक बार मैं आपको कहता हूँ, ये नीट में इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इनके लार्वा में बायलेटरल सिमेट्री होती है, एडल्ट में रेडियल सिमेट्री होती है। ट्रिप्लोब्लास्ट है, सिलोमेट एनिमल्स है, digestive system complete with mouth as well as anus, ठीक है। Most distinctive feature of Echinodermata is the presence of water vascular system. इनमें एक वाटर वैस्कुलर सिस्टम होता है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जैसे आपने सिलेंट्रेट्स में पढ़ा कि सिलेंट्रेट्स में कैनाल सिस्टम है, that's particular only to the coelenterates. इसी तरीके से एम्बिलिकल सिस्टम, जिसको वाटर वैस्कुलर सिस्टम भी कहते हैं, यहाँ पे लिखा है water vascular system, it's also known as umbilical system, it's particular to Echinodermata. Remember this very point, very important for NEET.
तो इसके बाद है इसकी फंक्शन क्या है, वाटर वैस्कुलर सिस्टम की फंक्शन क्या है, ये भी नीट में एक अहम आपका पॉइंट बनता है कि इसका फंक्शन क्या है, वाटर वैस्कुलर सिस्टम का फंक्शन है। फंक्शन पे आते हैं वाटर वैस्कुलर सिस्टम के, locomotion, capture of food and transport of food and respiration. Remember very important point, water vascular system का function locomotion, capture and transport of food and respiration. कोई एक्सक्रीटरी सिस्टम नहीं है, excretory system is absent. Sex separate होते हैं, reproduction sexual, exclusively sexual reproduction, fertilization external body के बाहर होती है, development indirect with free swimming larva, development indirect होती है with free swimming larva. Larva की अगर बात की जाए इनमें ओफियोप्लूटस, इकाइनोप्लूटस, डोलियो लेरिया, हाँ, बहुत सारे इनमें लार्वा होते हैं। तो इसके बाद इनके एग्जाम्पल्स को देखिए, Ostrea sea star, Echinus sea urchin, Antedon, Antedon को सी लिली कहते हैं, Cucumaria sea cucumber, Ophiura brittle star, ये आप नाम याद रखें इनके। इसके बाद आता है एक और हमारा आता है इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे, that is the phylum Hemichordata. इसके बारे में ये बात कहना ज़रूरी है कि इससे पहले इसकी क्लासिफिकेशन को अगर देखा जाए, in earlier times it was placed under phylum chordate, Chordata, एक सब फाइलम की हैसियत से फाइलम कॉर्डेटा में रहा करता था, but it has been now placed into the non chordates. So Hemichordata was earlier considered a sub phylum under phylum Chordata. यही बात है कि इससे पहले इसको एक सब फाइलम का दर्जा दिया गया था under phylum Chordata, but now it's placed as a separate phylum under non Chordata. आज के दौर में नॉन कॉर्डेटा में एक सेपरेट फाइलम की हैसियत से एग्जिस्ट करता है। Small group of worm like marine animals, worm like marine animals है, organ system level of organisation है, बायलेटरल सिमेट्री है, ट्रिप्लोब्लास्टिक है, सिलोमेट्स हैं, ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, आपने पढ़ा है। सिलेंड्रिकल बॉडी है, बॉडी में तीन चीज़ें होती है, प्रोबोस, कॉलर और ट्रंक। यहाँ पे आइए, यहाँ पे देखते हैं इनका एग्जाम्पल। ये बैलेनोग्लोसस हुआ तो इसको एक्रान वर्म भी कहा जाता है। इनके बॉडी में तीन हिस्से होते हैं, ऐसे हम इन तीन हिस्सों को यहाँ पे देखेंगे कि कौन कौन से तीन हिस्से। दिस इज हेड, ये हेड है, this is, this is collar और ये ट्रंक है। इनकी बॉडी में तीन हिस्से होते हैं, head, collar and the trunk, ठीक है। तो ये हुआ इनकी बॉडी के डिफरेंट, uh, हिस्से क्या है। सर्कुलेटरी सिस्टम ओपन टाइप है, heart is present but there are no well defined blood capillaries, vessels, etc. The body, the tissue, uh, this circulatory fluid directly baths the body tissue. Excretory organ proboscis gland होता है। एक्सक्रीटरी ऑर्गन इनमें देयर इज प्रोबोसिस ग्लैंड, एक प्रोबोसिस ग्लैंड नाम की एक ऑर्गन होती है जो, अ, ये एक्सक्रीटरी ऑर्गन है। सेक्स सेपरेट है, फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल और डेवलपमेंट होती है indirect through a larva which we call as Tornaria larva. Tornaria, Tornaria larva होता है इनमें।
तो इनके एग्जाम्पल में आप जाएंगे, बैलेनोग्लोस है, इसको एक्रान वर्म भी कहा जाता है और सैकोग्लोसस है। इसको आप देखिए, ये इसी का डायग्राम यहाँ पे बना हुआ था, इससे पहले जो हमने डिस्कस किया। तो बैलेनोग्लोस का अनदर नेम जो है बैलेनोग्लोस का, दैट्स एक्रान वर्म, एक्रान वर्म, और इसको कभी कभार टंग वर्म भी कहा जाता है, टंग वर्म। इसके बाद रहा आपका phylum Chordata. So phylum Chordata का REVISION LECTURE हम आने वाले लेक्चर में इंशाल्लाह डिस्कस करने जा रहे हैं। But I will again suggest you कि इन लेक्चर्स को आप तभी अटैम्प्ट करेंगे जब आपने इन डेप्थ डिटेल में पढ़ा होगा। जो मैं आपको पढ़ाता हूँ, जो लेक्चर्स में देता हूँ, वो आप स्टडी करके इस चीज़ को अटैम्प्ट करें। ये आपके, अ, जो लेवल है उसको बूस्ट करेगा और आपके रिवीजन में बहुत काम आएगा, particularly in your NEET examination. Hope that you are doing well and you are, uh, concentrating and, uh, focusing on your studies.